ठंडी का मौसम पूरा होते ही हमारे देश में मसाले खरीदने की सीजन आ जाती है। भारत के हर घर में मसाले का स्टोरेज करके साल भर के लिए रखा जाता है। वैसे देखा जाए तो आयुर्वेद में हमारे मसाले को सबसे बड़ी औषधि बताई गई है। अजवाइन, जीरा, मिर्च, लौंग, हल्दी, हींग जैसे हमारे देश के मसाले दुनिया भर में लोग खाते हैं, लेकिन इन सब मसालों में से सबसे महत्व का मसाला है हल्दी, जिसे संस्कृत में हरिद्रा और इंग्लिश में टर्मेरिक भी कहा जाता है। भारत के लगभग बीस से ज़्यादा राज्यों में हल्दी की खेती की जाती है। आधुनिक विज्ञान के मुताबिक हल्दी में करक्यूमिन नाम का केमिकल पाया जाता है, जो हमारे शरीर में Cancer होने से बचाता है। इसके अलावा करक्यूमिन हमारी बॉडी में इम्यूनिटी यानी कि रोग प्रतिकारक शक्ति को भी बढ़ाता है। भारतीय आयुष मंत्रालय द्वारा की गई कुछ रिसर्च के अनुसार हल्दी से त्वचा के रोगों में सबसे बड़ा फायदा होता है। हल्दी एक हेल्दी ब्यूटी कॉस्मेटिक भी है। भारत के हर घर में हल्दी का प्रयोग रसोई में तो होता ही है, लेकिन इसके अलावा लोग हल्दी वाला दूध पी के या चोट लगने पर हल्दी लगा के मेडिसिन की तरह भी इसका उपयोग करते हैं। इसके अलावा हल्दी वाला दूध प्रेगनेंसी में पीने से महिला का स्वास्थ्य भी ठीक रहता है और बच्चा भी सुंदर और स्वस्थ जन्म लेता है। दोस्तों, हल्दी के इन सभी गुणों का लाभ हमें तभी मिलता है जब हल्दी सौ टका शुद्ध और प्राकृतिक हो, क्योंकि आज टेक्नोलॉजी के चलते हल्दी में से करक्यूमिन निकाला जाता है और उसकी मेडिसिन टेबलेट बनाकर बेचा जाता है और बचे हुए पाउडर में कुछ कलर और प्रिजर्वेटिव मिलाकर बाजार में बेच दिया जाता है। दोस्तों, आइए जानते हैं कि सही तरह की हल्दी कैसे बनती है। हमारे भारत देश में किसान खेत में जब हल्दी पकाता है तब उसका पाउडर बनाने के लिए पहले उसको सूर्य की रोशनी में सुखाया जाता है, उसके बाद उसको पीसा जाता है। वैसी हल्दी में करक्यूमिन के साथ उसकी सभी मेडिसिन प्रॉपर्टी भी बची हुई रहती है। लेकिन आज के ज़माने में टेक्नोलॉजी और फास्ट युग के चलते हल्दी को बॉयलर में डालकर मशीन में पीसा जाता है, जिसकी वजह से हल्दी की मेडिसिन प्रॉपर्टी काफ़ी हद तक नष्ट हो जाती है। भारतीय गृहिणी को ये बात अच्छी तरह से जान लेनी चाहिए कि हल्दी खरीदने का सही समय साल में कब होता है, क्योंकि फैक्ट्री में मशीनरी द्वारा तैयार की गई हल्दी बाजार में जल्दी आ जाती है, लेकिन किसान को हल्दी धूप में सुखानी पड़ती है और कोई मशीनरी के बिना प्राकृतिक पद्धति से उसका पाउडर बनाने में समय लग जाता है, जिसके चलते सही तरह की हल्दी बाजार में थोड़ी देरी से आती है। ऐसी हल्दी में करक्यूमिन की मात्रा ज़्यादा पाई जाती है, इसलिए भारतीय गृहिणी को हल्दी थोड़ी देरी से खरीदनी चाहिए। दोस्तों, हम अगर किसानों के पास से हल्दी खरीदते हैं तो हमारा स्वास्थ्य तो अच्छा रहेगा, इसके अलावा हमारा पैसा किसानों को मिलेगा, जिसकी वजह से अर्थतंत्र भी मजबूत बनेगा। हल्दी का जब भी प्रयोग करें तब तेल, घी या दूध जैसी स्निग्ध चीज़ों के साथ में ही उसका प्रयोग करें, लेकिन पानी के साथ उसका प्रयोग ना करें। हल्दी के साथ में अगर हम थोड़ी सी मात्रा में काली मिर्च भी खा लेते हैं तो हल्दी से हमारी बॉडी को बहुत ही आसानी से करक्यूमिन मिलता है। इसलिए जब भी हम हमारे घर में हल्दी का स्टोरेज करते हैं तो उसमें हल्दी के साथ साथ काली मिर्च का पाउडर भी मिला देना चाहिए। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और ऐसे ही नए वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।